हेलो दोस्तों, मेरे चैनल टेक्निकल रसोई में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं आंवला के मुरब्बा की रेसिपी। अगर आप आंवला मुरब्बा मेरे टिप्स एंड ट्रिक फॉलो करके बनाएँगे तो आपके आंवला मुरब्बा तो कभी ख़राब नहीं होंगे और इसके कलर भी एकदम गोल्डन जैसे पीले से बने रह जाएँगे। आप देखेंगे कि यह कभी भी काला भी नहीं होगा और इसमें विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो इसे हम सीज़न में आप ज़रूर इस तरह से मुरब्बा बनाकर स्टोर कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से बनाएँगे तो आपके मुरब्बा अगर चाशनी में डूबे हुए नहीं हैं तब भी कभी नहीं ख़राब होंगे। इसे आप चाहें तो लड्डू की तरह पैक करके किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं। बहुत ही वह पसंद करेगा। बहुत ही बढ़िया यह रेसिपी है, इसे आप ज़रूर फॉलो करें। आंवला मुरब्बा बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे आंवला। आंवला एकदम फ्रेश होना चाहिए, वह बिल्कुल भी कटा फटा या सड़ा सा ना हो, ना दबा हुआ हो। और फिर उसे अच्छी तरह से दो पानी में धुल लें। उसके बाद आप गर्म पानी में भी हल्का सा नमक डाल करके आंवले को धुल सकते हैं। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तब बिल्कुल भी नमक न डालें। और इस तरह से आंवले को आप जिससे मैगी या चाउमीन खाते हैं उसी कांटे से भी इसे चोंक सकते हैं, उससे भी बहुत आसानी है होती है चोंकने में। या आप इस तरह से अगर आपके पास मशीन है आंवला चोंकने वाली तो आप इससे भी चोंक सकते हैं। आंवले को इस तरह से आप लें और ऊपर खूब सावधानी से चौंके, जिससे कि हाथ में बिल्कुल भी ना चुभे, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा नुकीला होता है। अगर थोड़ा भी सावधानी हटी तो हमारे हाथ भी कट सकते हैं। इसे आप ऊपर नीचे साइड में हर तरफ खूब अच्छे से चौंके। जब आप इसे अच्छी तरह चौंकेंगे तभी जब इसका मुरब्बा बनेगा तो वह एकदम गुलाब जामुन की तरह रसीला होगा। अगर आप कम चौंकेंगे तो वह एकदम रसीला अच्छा सा नहीं होगा और थोड़ा कड़वा भी लगेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब हम चौंकेंगे तब इसका पानी भी थोड़ा सा निकल जाएगा। आप जब भी इसे इस तरह से सारा आंवला चोंक लें तो आप इसे एक बर्तन में फिटकरी और पानी रखें और सारे आंवले को इस तरह से उसका पानी निचोड़ दें। जब चोंक लें फिर आप फिटकरी पानी वाले बर्तन में सारे आंवले को चोंक करके बारी बारी से डाल दें।
अगर आपके पास टाइम कम है और आप आंवले को चोक लिए हैं और आप बनाना नहीं चाहते आंवले को तुरंत, तो आप इस तरह से आंवले को दो दिन तक फिटकरी पानी में डालकर छोड़ सकते हैं। उससे आपके आंवले बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, काले भी नहीं होंगे। लेकिन जो आंवला है उसके ऊपर तक पानी रहना चाहिए। अगर आंवले के ऊपर तक पानी नहीं रहेगा तब भी आंवले जो हैं काले पड़ सकते हैं। और जब भी आप आंवला चोकें तो अगर लोहे का कुछ भी है चाकू तो उसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। अगर रिंग भी पहने हैं तो उसे भी निकाल दें। इस तरह से निकाल करके ही आप इसे वो करें। जब भी आपको बनाना हो तो सारे आंवले को इसी तरह से दो से तीन पानी में, साफ पानी में तुरंत इसे धुलें। फिर उसके बाद गर्म पानी में भी डाल कर के इसे धुलें। आंवले को इसी तरह से जो पानी हो एक्स्ट्रा उसे निकाल दें। बिल्कुल भी आंवले में पानी नहीं रहना चाहिए। आप बहुत ज़्यादा दबाते हुए एक एक आंवले को पानी निकालें। तो आप जब इस तरह से बनाएंगे तो आपके आंवले काले भी नहीं होंगे। आप फिटकरी पानी में दो दिन तक छोड़ भी सकते हैं। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिल सकता है। आप देख सकते हैं कि मेरे आंवले कितने चौके हुए से हैं, बिल्कुल भी इसमें प्लेन नहीं है। हम इसे बहुत ही अच्छी तरह से चौके हैं। फिर आप इसे बनाने के लिए एक कढ़ाई लें और उसमें सारे आंवले को इसी तरह से डाल दें जो भी आपको बनाना है। और धीमी आंच में सारे आंवले डाल कर के खूब धीमी आंच करें और इसे हल्का हल्का से इसी तरह से चलाते हुए सारे आंवले को भूनें। आपको जब भी बनाना हो तो आंवले को फिटकरी पानी में डालने के बाद जब भी निकालें तो उसे दो से तीन पानी में धुलें और गर्म पानी में भी धुल देंगे। फिर आप इस तरह से कढ़ाई में डाल करके जब चलाएंगे तो सारे आंवले हल्के से गर्म हो जाएंगे। जब इसमें आपको दिखे कि हाँ आंवले काफ़ी हद तक गर्म हो चुके हैं, तब आप इसमें चीनी डालें। चीनी को हम तीन से चार बार डालेंगे। अगर एक बार में ही चीनी डाल देंगे तो अच्छे से चाशनी नहीं बनेगी, क्योंकि आंवला भी पानी जब धीरे धीरे छोड़ेगा तभी चाशनी बनेगी। अगर आप तेज़ आंच कर देंगे तब अच्छे से चाशनी नहीं बनेगा। जो चीनी है उसमें भी थोड़े ढोंके या गुठलियाँ सी बन जाएंगी, जो बढ़िया नहीं होगा। फिर हल्का सा जब गर्म हो जाए तो धीमी आंच में करके आप पाँच मिनट के लिए भी आंवले को छोड़ सकते हैं। आप को बहुत ज़्यादा सावधानी से इस वक्त बनाना है। अगर थोड़ा भी सावधानी हटी तो आंवले मुरब्बा जो है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप जब भी बनाएं, आपके पास टाइम हो तभी आंवला मुरब्बा बनाएं। इस तरह से इसे आप धीमी धीमी आँच में जब चलाएंगे तो यह गलने लगेगा। तब उसके बाद आप फिर इसमें चीनी डालें। अगर आप दो किलो आंवला लिए हैं तो दो किलो ही चीनी भी लें, इससे कम चीनी ना लें। जब फिर चीनी चाशनी गलने लगे तो आप इस तरह से देखें, आंवला मुरब्बा के पानी से ही सारे चाशनी तैयार हो जाएगी। फिर आप इसमें चीनी डालें। इसी तरह से सारी चीनी को तीन बार में डालना है, हल्का हल्का पकाना है, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच में नहीं पकाना है। आपको कई बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। जैसे हम फिटकरी पानी में अगर आंवला को डालें हैं, जब भी उसे निकालें तो तीन से चार पानी में अच्छी तरह धुलें और गर्म पानी में भी धुल सकते हैं। फिर इस तरह से हम जब आंवला हमारा उबलने लगेगा, चाशनी अच्छे से बन जाएगी तो हम इसमें दो गुलाब के सूखे हुए फूल भी डाल रहे हैं, जिससे इसका कलर और स्वाद भी बहुत अच्छा आ जाए। आप चाहें तो इसमें पाँच छः इलायची भी कूट कर डाल सकते हैं, उससे भी आंवले के मुरब्बा का स्वाद बहुत अच्छा बन जाता है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो आंवला का रस है कैसे बाहर निकल रहा है और चीनी को किस तरह से अच्छे से एकदम पतला कर दे रहा है। चीनी एकदम अच्छे से गल गया है। इसी तरह से अगर आप बनाएंगे तो टाइम तो लगेगा, लेकिन बहुत अच्छे से आंवला मुरब्बा बनकर तैयार होगा। जो उसका पानी है आंवले का वह कड़वा होता है, लेकिन जब हम बाहर निकलेगा तो चीनी से उसका कड़वापन एकदम ख़त्म हो जाएगा। और जो हम आंवला को चोके थे, पानी निकला है, उसका भी हम कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, बाल में भी लगा सकते हैं। आप चाहें तो सब्जी बना रहे हैं तो उसमें भी एक चम्मच डाल दे सकते हैं। पूड़ी पराठा जहाँ भी आपको लगे कि खट्टा डालेंगे थोड़ा बढ़िया होगा, तो आप इस तरह से फ्रिज में रख कर के लंबा समय तक आंवले के सारे पानी को खर्च कर सकते हैं। वह भी बहुत हेल्दी है, उसे आपको फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह से आप जब देखें कि आंवले में अच्छी तरह से उबाल आने लगा है, चाशनी भी अच्छी तरह बन जा रही है और जब तक गाढ़ा नहीं हो जाएगा तब तक आंवले को खूब अच्छे से पकाना है। जब चाशनी एकदम गाढ़ी बन जाएगी तब आपको गैस का फ्लेम बंद करना है। जिस तरह से शहद होता है उसी तरह से गाढ़ा होना चाहिए। अगर आपकी चाशनी कम है तब भी कोई बात नहीं, अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपके आंवला बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। आंवला मुरब्बा को अधिकतर आपको कांच के बर्तन में ही रखना चाहिए, उससे उसका स्मेल भी नहीं ख़राब होगा, ना स्वाद ख़राब होगा। आंवले को जब भी किसी बर्तन में रखें तो कम से कम दस पंद्रह घंटे के बाद ही रखें। अगर आप तुरंत झटपट रख देंगे तो इसका स्मेल आ जाएगा, जो खाने में अच्छा नहीं रहेगा। आप इसी तरह से आंवले को खूब अच्छे बर्तन में, साफ़ सुथरे बर्तन में रखें, स्टोर करें।